सभी का exam guruji by arvind sir YouTube channel में तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। देखिए गाइस, ये जो क्लास है आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है और ये हमारी क्लास जो है थोड़ी लंबी होगी, क्योंकि इसमें मैं गाइस लगभग आधे घंटे या गाइस इससे ज़्यादा की क्लास होगी, क्योंकि इसमें मैं जीके के गाइस टॉप क्वेश्चंस को कंप्लीट करूंगा और ये क्वेश्चन जो होंगे आपके टोटल पचास क्वेश्चन। तो पचास क्वेश्चन को गाइस कंप्लीट करना मतलब कहीं ना कहीं गाइस आपके आधे घंटे तक की ये लगभग क्लास होगी, लेकिन उसे कम भी समय में समाप्त हो सकती है जब आप जल्दी जल्दी आंसर देंगे तो। फिलहाल चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट क्लास की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मित्र सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिला करे। हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बगल में एक बेल आइकन आएगा, उसे गाइस दबा करके सिलेक्ट ऑल पर जरूर क्लिक कीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने गाइस, इसको देखिए, निम्न में से कौन सा हड़प्पा स्थल नहीं है? अब आपको बताना है कि इसमें कौन हड़प्पा स्थल नहीं है। मेरे प्यारे भाई देखो, समझने की कोशिश कीजिएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हड़प्पा स्थल जो है गाइस ये सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल है। अब इसमें कौन सा नहीं है ये पूछा जा रहा है, समझने की कोशिश कीजिए, बहुत ईजी क्वेश्चन है। देखिए चन्हूदड़ो तो गाइस था ही, है ना, कोट दीजी भी था और देसलपुर भी था, बट यहाँ पे सौ गोरा जो है ये नहीं था, तो सौ गौरा जो है ये नहीं है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन क्या करे उसको समझिएगा। ऋग्वेद में सबसे अधिक संख्या में मंत्र जो है ये किससे संबंधित है? थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि आपको स्पष्ट दिखे। चलो बताओ। देखिए ऋग्वेद जो है गाइस ये वेदों में सबसे प्राचीन वेद है, यानी कि सबसे पुराना वेद है। तो सबसे पुराना वेद कौन सा है? वो है ऋग्वेद। और इसमें गाइस जो मंत्र दिए गए हैं ये किससे संबंधित हैं? तो ये है अग्नि से, अग्नि यानी कि अग्निदेव से, अग्निदेव से, ठीक है। तो राइट यहाँ पे क्या होगा भैया आपका ए ऑप्शन, ए करेक्ट होगा। अगला त्रिपिटक जो है ये किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर तीन इंपॉर्टेंट, जल्दी से बताइए। त्रिपिटक जो है गाइस ये किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर तीन, राइट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा बौद्धों से, option number B correct answer हो जाएगा। जो भी यहाँ पे ऑप्शन बी बता रहे हैं बौद्ध से, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि महावीर स्वामी का जन्म जो है ये कहाँ हुआ था? इंपॉर्टेंट है ये भी, जल्दी से बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फटाफट आंसर दीजिए। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इसी तरीके से डेली क्लासेस चाहिए, अगर आपको इसी तरीके से डेली क्लासेस चाहिए गाइस तो प्लीज़ सपोर्ट जरूर कीजिएगा, क्योंकि देखो आप जानते हैं कि मेहनत जीजा से जो कुछ भी है गाइस मैं आपके लिए लगा रहा हूँ, तो इतनी जिम्मेदारी आपकी बनती है, ये आपका इतना फ़र्ज है गाइस, आपकी इतनी जिम्मेदारी बनती है, ये आपको खुद समझना चाहिए कि अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए, अपना कीमती समय खर्च करता हूँ, तो गाइस आपको इतना समझना चाहिए कि हमारी मेहनत को और भी उत्साहित करने के लिए, हमें ऊर्जा देने के लिए क्लास को लाइक और सपोर्ट ज़रूर करें। तो मेरे प्यारे भाई अगर आपको मेहनत अच्छी लग रही है तो एक बार क्लास को दिल की गहराई से लाइक ज़रूर कीजिएगा, एंड अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा।
Mahavir Swami का जन्म जो है ये गाइस कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। राइट होगा भैया आपका ए ऑप्शन, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिएगा, यहाँ पे कुंडग्राम होगा, ठीक है। कुछ बच्चे वैशाली बताएंगे लेकिन ना भैया, कुंडग्राम मुख्य रूप से होगा, ए राइट होगा। ओके, अगला, इंडिका के लेखक कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट है, बताइए। देखिए इंडिका जो है गाइस इसके लेखक कौन है ये पूछा जा रहा है। राइट हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा Megasthenes, option B correct answer हो जाएगा। मेगास्थनीज जो है ये हो जाएंगे Indica, option B correct answer आपका होगा। बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे आगे आगे, हम्म, आगे ये लीजिए और ये लीजिए। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? देखो क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि भारत के विभाजन के समय, समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखिए भारत के विभाजन के समय भारत की राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? J B Kripalani, option B right होगा, ठीक है, जे बी कृपलानी। अगला, भारत छोड़ो आंदोलन जो कि गाइस आपका नौ अगस्त 1942 से प्रभावी हुआ। जैसा आप जानते हैं कि 8 अगस्त 1942 की रात में गाइस इसकी बैठक हुई और 9 अगस्त 1942 को ये जो गाइस है ये प्रभावी हो गया। और उसी समय भारत छोड़ो आंदोलन के समय ही महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का तो करो या मरो का नारा जो है ये गाइस ये किस आंदोलन के समय दिया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय। मेरे प्यारे भाई प्यारे मित्र याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाता है कि मरो नहीं मारो, ये नारा जो है ये किसने दिया था, तो याद रखिएगा लाल बहादुर शास्त्री ने, ठीक है। तो इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे। अब देखिए शुरू कहाँ से हुआ था? साबरमती से। राइट क्या होगा आपका? ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। नहीं देखो भारत छोड़ो आंदोलन जो है गाइज यहाँ पे साबरमती नहीं मुंबई से होगा। राइट होगा आपका सी ऑप्शन, ठीक है, चूंकि महाराष्ट्र से शुरू हुआ था तो सही होगा आपका सी ऑप्शन, ओके सी सही होगा। अगला, रैयतवाड़ी प्रथा जो है ये किसने प्रारंभ की थी? रैयतवाड़ी प्रथा जो है ये किसने प्रारंभ की थी? राइट आंसर जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का वो हो जाएगा यहाँ पे समझिएगा, रैयतवाड़ी व्यवस्था जो है, ये रैयतवाड़ी प्रथा जो है ये किसके द्वारा शुरू की गई थी? टॉमस मुनरो द्वारा। राइट होगा आपका ए ऑप्शन, टॉमस मुनरो। जो भी यहाँ पे ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे, किसे भारतीय अशांति को जनक के रूप में जाना जाता है, यानी भारतीय अशांति का जनक जो है ये किसे कहते हैं? क्वेश्चन नंबर नौ इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। देखिए भारतीय अशांति का जनक जो है ये कहा जाता है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन सी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे?
देखिए गांधी जी जो है गाइस ये दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे गाइस? 21 इयर्स। राइट होगा आपका बी ऑप्शन 21 वर्ष। आगे दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। अब मेरे प्यारे भाई प्यारे मित्र याद रखिएगा, दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी पूछा जा रहा है। अगर ये पूछा जाए विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है तो वो होगी नील। बट यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सी है तो वो हो जाएगी अमेजन। राइट होगा आपका D option, option D correct होगा। जो भी ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं एंड अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि भारत के उच्चतम, नहीं ये तो तेईस आ गया ना, ग्यारह के बाद बारह नंबर इधर है, वही कहा यार ये कहाँ से आ गया। चलो अगला है कि कौन सा राज्य भारत का शक्कर का प्याला कहलाता है? शक्कर का प्याला, शक्कर का कटोरा या गाइस कहा जाए तो बाउल ऑफ शुगर, ये हम किस राज्य को कहते हैं? ये क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए शक्कर का प्याला ये जो है गाइस ये कहा जाता है उत्तर प्रदेश को, चूंकि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में गन्ना जो है ये प्रमुख है, तो उत्तर प्रदेश को कहा जाता है शक्कर का प्याला। मित्र भाई एक बात आप और याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाता है कि विश्व में चीनी का कटोरा किसे कहते हैं, तो विश्व में जब कह दिया जाएगा कि चीनी का कटोरा किसे कहते हैं तो वो हो जाएगा क्यूबा को, ठीक है। बट हमसे उत्तर प्रदेश में मतलब भारत में पूछा गया तो वो होगा उत्तर प्रदेश। ओके, आगे मानसून शब्द की उत्पत्ति जो है ये किस भाषा से हुई है? थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। समझिएगा मेरे प्यारे भाई, बहुत इजी क्वेश्चन है। मानसून शब्द की उत्पत्ति जो है ये अरबी भाषा से हुई है। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, अरबी भाषा बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारतीय मानक समय की याम्योत्तर नहीं गुजरती। भारतीय मानक समय की याम्योत्तर जो है ये गाइस कहाँ से नहीं गुजरती? भारतीय मानक समय यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है ये गाइस आपका ग्रीनविच मेन टाइम से साढ़े पाँच घंटा, साढ़े पाँच घंटा आपकी आगे है, तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। और ये गाइस उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है। और ये गाइस जो है कहाँ से नहीं गुजरती अगर ये पूछा जा रहा है आपसे तो समझिएगा मित्र, यहाँ पे आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश से तो गुजरती है, महाराष्ट्र से नहीं। राइट होगा सी ऑप्शन बिल्कुल परफेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जो है ये कहाँ स्थापित है? फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा। समझिएगा, बताइए क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको समझिए पहले। भारतीय मौसम विज्ञान जो है ये स्थापित है। अब देखो, समझो और बताओ, बिल्कुल राइट है, बिल्कुल राइट है, सही हो जाएगा आपका नई दिल्ली में ए ऑप्शन राइट होगा। यहाँ पे हो जाएगा नई दिल्ली, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आत्मनिर्भरता किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? देखो एक बात मैं आपको बता दूं कि जो पंचवर्षीय योजना में गाइस क्वेश्चन बनता है वो ये एक बनता है कि गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ का नारा जो है ये किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो समझने की कोशिश कीजिएगा, गरीबी हटाओ का नारा जो है ये पंचवर्षीय योजना थी वो थी पांचवी, पांचवी पंचवर्षीय योजना में गाइस ये नारा दिया गया था गरीबी हटाओ का, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। अब देखो हमसे इसमें क्या पूछा गया है, इसमें ये पूछा गया है कि आत्मनिर्भरता जो है ये किस पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। राइट जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा चौथी पंचवर्षीय योजना, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव जो है ये किसने दिया था? देखो 1 जुलाई 2017 से भारत में जीएसटी यानी गुड सर्विस टैक्स जो ये लागू हुआ, और ये इसका सुझाव जो है ये किसके द्वारा दिया गया था? राइट होगा विजय केलकर समिति द्वारा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। विजय केलकर समिति, ऑप्शन बी बिल्कुल परफेक्ट होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे, विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है? देखिए हमसे पूछा जा रहा है विश्व में हरित क्रांति के जनक, अगर ये पूछा जाए इंडिया में हरित क्रांति के जनक कौन है तो वो हो जाएंगे एम एस स्वामीनाथन। लेकिन मेरे प्यारे भैया हमसे पूछा क्या जा रहा है विश्व में, तो विश्व में हरित क्रांति के जनक हैं वो है नॉर्मन ई बोरलाग। राइट होगा आपका A option, Norman E Borlaug. जो भी यहाँ पर हमारे प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई? एसबीआई की स्थापना कब हुई? राइट आंसर हो जाएगा 1955 में, option number B correct answer हो जाएगा। 1955 बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण जो है ये कौन करता है? न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण कौन करता है? क्वेश्चन नंबर 20 सही आंसर हो जाएगा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग जो है ये भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण करता है, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। आगे मौलिक अधिकारों की अवधारणा जो है ये किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से ली गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 21। मेरे प्यारे भाई मित्र समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए जो मौलिक अधिकार की अवधारणा है ये लिया गया है यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के संविधान से। राइट हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, यूएसए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन है यूएसए बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल परफेक्ट होगा। आगे नीति निदेशक सिद्धांत वाद योग्य है, वाद योग्य नहीं है, मूल अधिकार है या इसमें नहीं, बताएंगे।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट होगा वाद्य योग्य नहीं है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति जो है ये किसके पास है? भारत के उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति जो है ये, ये किसमें निहित है? Question number twenty three right answer हो जाएगा वो हो जाएगा संसद के पास है। सही आंसर जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा संसद, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे, वह राज्य जिसने सबसे पहले पंचायती राज्य स्वीकार किया वह कौन सा है? Question number twenty four important question है मित्र, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। वह राज्य जिसने सबसे पहले पंचायती राज स्वीकार किया वो है यहाँ पे राजस्थान। राइट होगा आपका ऑप्शन डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन डी पंचायती राज्य स्वीकार करने वाला पहला राज्य राजस्थान बता रहे हैं, बिल्कुल सही होगा। अगला कि निम्न में से किसे लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है? लोक प्रशासन का जनक जो है ये हम किसे कहते हैं, बताएंगे। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वुड्रो विल्सन को, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। वुड्रो विल्सन को लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है, ए ऑप्शन परफेक्ट होगा। अगला, सूर्य के प्रकाश में रंगों की संख्या कितनी होती है? जैसे जानते हैं गाइस कि वैनिया एपेनालॉजी यानी विबग्योर जो है गाइस ये सूर्य के प्रकाश की संख्या है, यानी सूर्य के प्रकाश में जो रंगों की संख्या है कितनी होती है? सात होती है। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन मित्र ऑप्शन डी सात बता रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत जो है ये किसने दिया? मेरे प्यारे भाई अगर आपको मेहनत अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, और ये जब क्लास आपकी ख़त्म हो जाएगी तब गाइस ऑफलाइन कमेंट में कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि हमारी मेहनत आपको कैसी लग रही है। देखिए आप जानते हैं गाइस कि आपके अच्छे अच्छे जब कमेंट्स आते हैं तो बहुत ज़्यादा गाइस मुझे ऊर्जा मिलती है, है ना। तो गाइस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत जो है गाइस ये दिया गया था सर आइजैक न्यूटन द्वारा। राइट होगा C option, option C correct हो जाएगा, सर आइजैक न्यूटन। नेक्स्ट, जल में आसानी से घुलनशील है क्या? जल में आसानी से घुलनशील है कार्बन, नाइट्रोजन, अमोनिया, आयोडीन। अब देखो आ, आसानी से घुलनशील यानी उसमें पूर्ण रूप से घुल जाए, भैया क्या घुलता है? ट्वेंटी एट बताओ ना। बिल्कुल बिल्कुल अमोनिया होगा, सी करेक्ट होगा। मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन मनुष्य की खोपड़ी में कुल मिलाकर के 28 होती हैं, राइट होगा ए ऑप्शन। भ्रूण जो है किसमें मिलता है? फूल में, पर्ण में, बीज में, कली में। भ्रूण, भ्रूण जो है किसमें मिलता है? राइट हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा बीज में, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है अगला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में महाबाहु ब्रह्मपुत्र योजना का शुभारंभ किया? ये थोड़ा सा यहाँ पे ये हट गया है शायद, एक बार ट्राई करते हैं हटाने की, सही करने की। चलिए बताइए, यहाँ पे गाइस हट गया है। बताइए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में महाबाहु ब्रह्मपुत्र योजना का शुभारंभ किया है? राइट आंसर हो जाएगा असम में, option number C correct answer आपका हो जाएगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री को Skoch chief minister of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश के, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। युवा प्रधानमंत्री योजना को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? युवा प्रधानमंत्री योजना को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया? 33 नंबर क्वेश्चन। सही आंसर हो जाएगा युवा प्रधानमंत्री योजना को शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया। सही आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस राज्य की सरकार ने लक्ष्मी भंडार योजना को शुरू किया? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। बताइए किस राज्य की सरकार ने लक्ष्मी भंडार योजना को शुरू किया? सही आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 34 का, जो भी यहाँ पे बता रहे हैं हमारे प्यारे भैया बहन कि पश्चिम बंगाल ने, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस ग्रह पर जीवन की खोज के लिए परसिवेरेंस रोवर की सफलतापूर्वक लैंडिंग कराई है? मंगल ग्रह, option number A correct answer हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि उत्तराखंड की नई राजधानी जो कि ग्रीष्मकालीन है कौन सी है? 41 नंबर क्वेश्चन, उत्तराखंड की नई ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है? 41 नंबर क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Gairsain, option number C correct answer हो जाएगा, सी बिल्कुल परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि आर्मी डे जो है ये कब मनाया जाता है? 43 नंबर क्वेश्चन है, आर्मी डे जो है ये कब मनाया जाता है? जल्दी से बताइए मित्र, राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखो मैंने कहा था ना गाइस कि अगर आप सभी जल्दी जल्दी आंसर देंगे तो मैं कम समय में अपने पूरे क्वेश्चन को कवर कर पाऊंगा। तो 43 क्वेश्चन पे पहुंच गए हैं, बाकी अपना गाइस 7 क्वेश्चन और बचा है तो मैं इसे भी कंप्लीट कर लूँगा। अगर जल्दी जल्दी आंसर दोगे तो लगभग 20-22 मिनट में क्लास आपकी समाप्त हो जाएगी। आर्मी डे जो है कब मनाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा 43 नंबर का वो हो जाएगा 15 जनवरी, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर कब घोषित किया गया?
बताइए, 44 नंबर क्वेश्चन है। देखिए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है गाइस, इसे यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर स्थल की सूची में 1985 में घोषित किया गया। राइट होगा आपका सी ऑप्शन 1985। किस महापुरुष की जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? 45। अब देखिए राष्ट्रीय युवा दिवस जो है गाइस, ये आपका मनाया कब जाता है, पूछ लिया जाए अगर तो क्या बताओगे? हैं बताओ भैया, 12 जनवरी को मनाया जाता है। किसके जन्मदिवस के रूप में? स्वामी विवेकानंद। राइट यहाँ पे क्या हो जाएगा? स्वामी विवेकानंद, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। जो भी यहाँ पे ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोलकाता पोर्ट का नाम बदल करके किसके नाम पर रखने की घोषणा की? देखिए कोलकाता एयरपोर्ट का नाम बदल करके श्यामा प्रसाद मुखर्जी एयरपोर्ट कर दिया गया। राइट हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। दुनिया के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का नाम क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप है वो है फास्ट टेलीस्कोप। राइट होगा आपका बी ऑप्शन। जो भी यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं फास्ट टेलीस्कोप, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य ने जीरो बजट नेशनल फार्मिंग के लिए जर्मन कंपनी के साथ एम ओ साइन किया है? एम ओ you sign किया है, एम ओ you sign किया है। राइट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश ने, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स जो है किसने जारी किया है? मेरे प्यारे भाई एक बात आपको बता दें कि इसकी pdf जो है ये कहाँ पे मिलेगी आपको, तो telegram channel exam guruji by arvind sir पर आपको इसकी pdf मिल जाएगी, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइएगा। साथ में आप सभी के लिए एक डाउट ग्रुप भी बना दिया गया है एंड क्यूज ग्रुप बनाया गया है, जिसमें गाइस पूरा दिन आपकी क्यूज होती रहती है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्यूज होती है उसमें गाइस, और वो क्यूज जो है बहुत ही हेल्पफुल होगी आपके एग्जाम्स के लिए। तो आप क्यूज ग्रुप में ज़रूर शामिल हो जाइएगा। अगर आपको इसमें ज्वाइन होना है तो कमेंट में मुझे बताइएगा गाइस, मैं आपको उसकी लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से आसानी से ज्वाइन हो जाइएगा। अदरवाइज गाइस आप telegram पे सर्च कीजिएगा, सर्च क्या करना है, एट arvind sir जी, पूरा एक में ही लिखना है arvind sir जी, ये पूरा आपको लिख देना है गाइस, और आप वहां से ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स जो है किसने जारी किया? राइट होगा गाइस यहाँ पे आपका नीति, सॉरी यहाँ पे होगा ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी और अलायंस फॉर एनर्जी इकोनॉमी, दोनों के द्वारा बीसी दोनों होगा। ऑनलाइन भुगतान को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक ने माई एप्स नाम का मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? राइट हो जाएगा H D F C bank ने, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाई हमने यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया एंड I hope ये हमारी मेहनत आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। pdf आपको telegram channel exam guruji by arvind sir पर मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन जरूर हो जाइएगा, ठीक है। मिलते हैं इसके बाद एक और खास वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।